हाँ तो वही कैसे हो सबी सो फाइनली हानी पाईजी के 11 मिलियन मंतिली लिसनर्स हो चुके हैं और स्पॉडिफाई तो ऐसे ही सुनते रहो उनकी जतने भी गाने हैं वाई स्पॉडिफाई पे स्ट्रीम्स करो जादा से जादा सुनो और यह सब बिदाउट एनी एड्स हुआ ह क्योंकि आज की टाइम में ऐसे कई आटिस्ट है जो कि एड्स के तुरू प्रमोशन कराते हैं अपने स्ट्रीम्स भी बढ़ाते हैं बट यह पूरा और गयनिक है और उपर से हानी पाजी के तो एल्बम भी नहीं आई है स्पॉडिफाई पे हनी 3.0 एल्बम क्योंकि सबको है कि जी म्यूजिक लेवल का लाइसेंसिंग का प्रॉबलम है स्पॉडिफाई के साथ में एल्बम नहीं आ पाईगी बाकि उनके जितने भी गाने है ना भाई इसी पर स्ट्रीम करा करो और भी जो अधर स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर भी सुन लिया करो औ तो वह गयाब हो चुका है अभी सर्च में नहीं आ रहा है हो सकता है जब तक आप लोग यह वीडियो दो को तो आ जाए लेकिन अभी तो नहीं आ रहा है फिलाल लेट सी आगे देखने को मिलता है या फिर नहीं और बाकि इसके लाबा काफी दुनों से सभी भाई लोग मेर करते थे और सुनते थे है ना तो उस टाइम पर अपन वेट करते थे कि हानी पाजी का गाना कव आएगा फलाना गाना सुनने को मिल जाए और बहुत ज़्यादा आते भी थे लेकिन आज सीन चींज हो गया है सब के पास फोन है घर घर में और टीवी भाई बहुत कमी लोग इसपैसली जो निव जनरेशन है भाई वो तो बिलकुल भी नहीं दिखते तो ध्यान भी नहीं रहता है बाकि ऐसी बात नहीं है आते हैं गाने और अब आर्टिस्ट भाई बहुत ज़्यादा हो चुके हैं तो हर एक आर्टिस्ट के गाने आते हैं पहले के डाइम पर हनी पाजी थे तो उन्हीं उन्हीं के गाने सुनने को मिलते थे बाकि हनी पाजी के गाने आते हैं रिशनली उनका जो तुछ पे प्यार ट्रेक आया था फ्रम हनी 3.2 एल्बम वो भाई कई टीवी चैनल्स पर ब्रोडकास्ट हुआ है लाइक 9xm एंड mtvbeats मेरे पास करने का वेट करता है जैसे पहले करते थे वह भी कमेंट्स में बताओ बाकी चानल को सब्सक्राइब कर लो अगर हनी बाजी को फैन हो मिलते नेक्स वीडियो में पाए